जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, 8 नवंबर दिन मंगलवार को साल 2022 का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने वाला है। ये कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा के दिन लगेगा और इसी दिन कार्तिक पूर्णिमा का पर्व भी मनाया जाएगा। हिंदू धर्म में चंद्र ग्रहण का बहुत अधिक महत्व होता है, लेकिन वैज्ञानिक नज़रिए से देखें तो ग्रहण सिर्फ एक खगोलीय घटना है, जबकि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहण का मानव जीवन और प्रकृति पर गहरा प्रभाव पड़ता है। आपको बता दें कि 8 नवंबर को लगने वाला चंद्र ग्रहण खग्रास चंद्र ग्रहण है। इसमें पृथ्वी चंद्रमा को पूरी तरह से ढक लेगी। दोस्तों, ये जो 8 नवंबर को लगने वाला चंद्र ग्रहण है वह मेष राशि और भरणी नक्षत्र में लगने जा रहा है, इसलिए इस चंद्र ग्रहण का सबसे ज़्यादा प्रभाव मेष राशि और भरणी नक्षत्र में जन्मे जातकों पर होगा। उनके लिए ये चंद्र ग्रहण कष्टकारी रहने वाला है, इसलिए उन्हें चंद्र ग्रहण के समय खास सावधानी रखने की जरूरत होगी। चंद्र ग्रहण के समय ज़्यादा से ज़्यादा चंद्रमा के मंत्रों का जाप करें और शिव आराधना करें। इससे चंद्र ग्रहण का बुरा असर आप पर नहीं पड़ेगा। दोस्तों, बात करें इस चंद्र ग्रहण के समय की, तो इस चंद्र ग्रहण की शुरुआत दोपहर एक बजकर तैंतीस मिनट पर हो जाएगी और इस चंद्र ग्रहण की समाप्ति शाम सात बजकर पच्चीस मिनट पर होगी। ये ग्रहण की टाइमिंग भारत के बाहर की है, यानी विदेशों की है, क्योंकि इस समय भारत में दिन रहेगा। ये ग्रहण भारत में सिर्फ मोक्ष होता हुआ ग्रस्तोदय के रूप में दिखाई देगा, यानी भारत में जब चंद्रमा निकलेगा तो उस पे पहले से ही ग्रहण लग चुका होगा। और बात करें भारत में चंद्र ग्रहण के समय की, तो भारत में इस चंद्र ग्रहण की शुरुआत शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट पर हो जाएगी और इस चंद्र ग्रहण की समाप्ति शाम छह बजकर उन्नीस मिनट पर होगी। दोस्तों, ध्यान रहे कि भारत में हर शहर में चंद्र ग्रहण शुरू होने का समय 10-15 मिनट आगे पीछे रहेगा, क्योंकि हर शहर में चंद्रमा निकलने का समय अलग होगा। इसलिए चंद्र ग्रहण के शुरुआत की टाइमिंग आप अपने हिसाब से ज़रूर देखें। और यदि आपको टाइमिंग्स में कुछ कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में अपने शहर का नाम लिखकर अपने शहर की एग्जैक्ट टाइमिंग जान सकते हैं। मैं आपको आपके शहर की एग्जैक्ट टाइमिंग बता दूंगी। दोस्तों, ये चंद्र ग्रहण संपूर्ण भारत में दिखाई देगा। ये चंद्र ग्रहण बिहार, बंगाल, उड़ीसा तथा पूर्वोत्तर भारत में खग्रास चंद्र ग्रहण यानी पूर्ण चंद्र ग्रहण के रूप में दिखाई देगा। बाकी शेष भारत में ये खंडग्रास यानी आंशिक चंद्र ग्रहण के रूप में दिखाई देगा। और भारत के साथ साथ ये चंद्र ग्रहण उत्तरी दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, एशिया, अटलांटिक सागर, पैसिफिक सागर, अर्जेंटीना, चिली, बोलीविया, ब्राजील, चीन, रूस, Bhutan, Pakistan, Afghanistan, Sri Lanka, Myanmar, Fiji, Thailand और जापान आदि में भी दिखाई देगा। और बात करें इस चंद्र ग्रहण के सूतक काल की, तो दोस्तों ये एक ग्रस्तोदित चंद्र ग्रहण है और ग्रस्तोदित चंद्र ग्रहण के सूतक काल का मान्य सूर्योदय से ही हो जाता है। तो इस चंद्र ग्रहण के सूतक काल की शुरुआत सूर्योदय से ही हो जाएगी। और बात करें सूतक काल के समय की, तो इस चंद्र ग्रहण के सूतक काल की शुरुआत सुबह छह बजकर उनतालीस मिनट पर हो जाएगी और सूतक काल की समाप्ति ग्रहण के साथ ही शाम छह बजकर उन्नीस मिनट पर होगी। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चंद्र ग्रहण के समय जातकों पर इसका प्रभाव मन पर पड़ता है, क्योंकि ग्रहण के समय चंद्रमा पीड़ित अवस्था में होता है, इसीलिए इस समय ये अशुभ फल प्रदान करते हैं। आपको बता दें कि समान व्यक्ति से ज़्यादा चंद्र ग्रहण का प्रभाव गर्भवती महिला पर पड़ता है, इसलिए उन्हें चंद्र ग्रहण के समय खास सावधानी रखने की सलाह दी जाती है। गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान अपना खास ख्याल रखना चाहिए। उन्हें किसी ऐसे कमरे में रहना चाहिए जहां पर चंद्रमा की रोशनी ना पहुंचे। इसके लिए आप अपने कमरे के खिड़की दरवाजों पर मोटे-मोटे पर्दे डाल लें और ध्यान रहे कि इस समय आप कोई भी भारी काम ना करें। दोस्तों, गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय कुछ भी काटना, छीलना, छौंकना या बघारना भी नहीं चाहिए। इस दौरान खाना पकाना नहीं चाहिए और ना ही गैस जलानी चाहिए। आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण के समय बाहर तो आपको बिल्कुल भी नहीं जाना है, क्योंकि ग्रहण की पड़ने वाली रोशनी बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है। दोस्तों, ग्रहण के समय चारों तरफ बहुत अधिक निगेटिविटी फैल जाती है, इसीलिए घर में सभी पानी के बर्तन, दूध, दही, घी, अचार आदि में तुलसी या कुसा डाल देनी चाहिए और ग्रहण समाप्त होने के बाद उस तुलसी के पत्ते को निकालकर आप किसी गमले में डाल दें। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार गर्भवती महिला को ग्रहण के समय खाना पीना भी नहीं चाहिए। अगर आपको खाने पीने की ज़रूरत महसूस हो तो आप ग्रहण का सूतक लगने से पहले ही अपने खाने की और पीने वाली चीज़ों में तुलसी का पत्ता या कुसा घास डाल लें। इससे वह भोजन और पानी दूषित नहीं होगा। आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण शुरू होने से पहले गर्भवती महिला को थोड़ा सा गंगा जल पी लेना चाहिए और ग्रहण के दौरान अपने पास एक नारियल भी रखना चाहिए। इससे ग्रहण का नकारात्मक प्रभाव आप पर और आपके होने वाले शिशु पर नहीं पड़ेगा। आप ग्रहण के समय भगवान का स्मरण करें या फिर आप जीभ में तुलसी का पत्ता रखकर संतान गोपाल मंत्र का जाप करें। ध्यान रहे कि ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को रसोई से संबंधित कोई भी काम नहीं करने चाहिए। उन्हें इस दौरान कपड़े धोना, बर्तन धोना, ताला खोलना, बाल खींचना आदि जैसे कार्य करने की मनाही होती है।
और गर्भवती महिला को ग्रहण समाप्त होने के बाद गंगा जल डालकर स्नान अवश्य करना चाहिए। यदि आप बीमार हैं, किसी कारणवश स्नान नहीं कर सकती, तो आप अपने ऊपर गंगा जल छिड़क कर अपने वस्त्र अवश्य बदल लें और इसके बाद अपने पूरे घर पर और घर के मंदिर पर भी गंगा जल छिड़कें, ताकि ग्रहण का नकारात्मक प्रभाव आपके घर से भी पूरी तरह से समाप्त हो जाए। दोस्तों, जब ग्रहण शुरू हो तो गर्भवती महिला को अपने हाथ से थोड़ा सा अनाज या कोई पहना हुआ कपड़ा अलग कर देना चाहिए और जब ग्रहण समाप्त हो जाए तब आप वह कपड़ा और अनाज आदर सहित किसी सफाई कर्मचारी को दान कर दें। ऐसा करने से आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।